Hello Dosto, Electrical Beast में फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, ये जो आप देख रहे हैं वन एच पी का water pump motor है जो खुला हुआ है, इसको मैं अभी अभी खोला हूँ। दोस्तों, इसमें प्रॉब्लम यह है कि ये मोटर एक मंजिल तक पानी चढ़ा रहा है लेकिन दूसरे मंजिल तक पानी नहीं चढ़ा पा रहा है, और कभी-कभी चढ़ा भी रहा है तो बहुत ही स्लो चढ़ा रहा है। इसके वजह से पानी की टंकी भरने में काफी समय लग जा रहा है, यानी कि इस मोटर का प्रेशर बहुत ही कम हो गया है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं बताऊंगा कि इस टाइप के किसी भी मोटर का प्रेशर क्यों कम हो जाता है और किन किन कारणों से प्रेशर कम हो जाता है और इस मोटर में किस कारण से प्रेशर कम हुआ है, ये सारी बातें मैं स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा। तो ये सब जानने के लिए वीडियो को पूरा इत्मीनान से देखें और वीडियो पसंद आए तो इसे दिल से लाइक जरूर कर दें। तो आइए फटाफट वीडियो को शुरू कर देते हैं। दोस्तों, ये एक एचपी का water pump motor है। दोस्तों, ये मोटर नॉर्मली तीन से चार मंजिल तक पानी आराम से चढ़ा देता है, लेकिन ये मोटर दो मंजिल तक भी पानी नहीं चढ़ा पा रहा है, यानी कि इस मोटर का प्रेशर बहुत ही ज्यादा कम हो गया है। दोस्तों, इस टाइप के मोटरों का प्रेशर कम होने के कई कारण होते हैं, जैसे कैपेसिटर वीक हो जाना यानी कमजोर हो जाना, वोल्टेज की कमी होना जैसे 220-30 वोल्ट से कम होना यानी 200 से भी कम वोल्टेज से प्रेशर कम हो जाता है, या पंप सेट में कोई प्रॉब्लम आ जाना। दोस्तों, ये भाग पंप सेट का होता है, दोनों भाग जो होता है इसमें कोई प्रॉब्लम आ जाएगा, जैसे कि इसका इम्पेलर का ये जो दांते आप देख रहे हैं ये घिस जाना, या फिर पंप वगैरह का ये सारे चीज़ को घिस जाना, इसके वजह से प्रेशर कम हो जाता है। या फिर पंप सेट में जो वाटर सील लगता है दोस्तों, वहाँ से थोड़ा थोड़ा पानी लीकेज होने की वजह से भी प्रेशर कम हो जाता है। तो दोस्तों, इस मोटर में ये कैपेसिटर बिल्कुल ठीक है, जहाँ ये मोटर लगा है वहाँ वोल्टेज भी बिल्कुल सही है, इसके वाटर सील से थोड़ा सा भी पानी लीकेज नहीं कर रहा है, यानी कि सब कुछ ठीक है। दोस्तों, इस मोटर में इस पंप सेट से प्रॉब्लम है, और क्या प्रॉब्लम है इसको मैं आज बताने जा रहा हूँ। और इसका इम्पेलर वगैरह भी सब सही है, पंप सेट में प्रॉब्लम है। दोस्तों, ये पंप सेट है जो आप देख रहे हैं, ये यहाँ पे एक जो गोल राउंड सा बना हुआ है और ये थोड़ा सा निकला हुआ है ऊपर की तरफ, सेम ऐसा ही इसमें भी गोल राउंड बना हुआ है और ऊपर की तरफ ये निकला हुआ है। इन दोनों प्लेटों के बीचों बीच ये इम्पेलर घूमता रहता है इस प्रकार से, और जब घूमता है तो पानी को रन कराता है और इधर से खींचता है और ऐसे रन करके ऊपर की तरफ चढ़ाता है, इधर से खींचेगा और ऐसे रन करके ऊपर की तरफ चढ़ाएगा। ये इम्पेलर इस दिशा से घूमता है, ऐसे ऐसे घूमेगा तो इधर से ये खींचेगा और इधर से पानी को ऊपर ढकेलता है। आइए देखते हैं ये पंप सेट कहाँ से खराब है। दोस्तों, इस पंप सेट में ये प्रॉब्लम है कि यहाँ पे आप ध्यान से देखेंगे तो ये पंप सेट गड्ढा टाइप का दिखाई दे रहा है इस राउंड में, मैं आपको नज़दीक से दिखा रहा हूँ। ये जो, जो आप देख रहे हैं गोलाई, इसके बीचों बीच में गड्ढा टाइप का कुछ दिख रहा है। बिल्कुल ये प्लेन होना चाहिए, बिल्कुल प्लेन, जैसे कि यहाँ पे ये प्लेन दिख रहा है, इस टाइप का जो प्लेन दिख रहा है ऐसे ही प्लेन यहाँ पे भी दिखाई देना चाहिए, लेकिन यहाँ पे कहीं गड्ढा है और कहीं प्लेन है, कहीं गड्ढा है कहीं प्लेन है। ये घिस चुका है, मतलब इसमें गैप हो गया है। और इसका दूसरा पार्ट जो है ये, ये भी घिस चुका है। बिल्कुल फेस में होना चाहिए, बिल्कुल प्लेन होना चाहिए, जैसा कि ये बिल्कुल ऐसे प्लेन है। और दोस्तों, तीसरी बात ये कि यहाँ पे जो आप गड्ढा देख रहे हैं यहाँ पे, यानी कि ये बहुत ज़्यादा घिस गया है, ये इस लेंथ में होना चाहिए, इसके बराबर ये होना चाहिए, लेकिन इसके नीचे ज़्यादा घिस गया है। इसको जानने के लिए हम यहाँ पे एक स्केल का इस्तेमाल कर रहे हैं।
कैसे इसको समझे घिसा हुआ है। यहाँ पे स्केल आप चिपकाएंगे और नीचे के भाग पे भी जब चिपकाएंगे ऐसे सीधा बिल्कुल, तो वहाँ पे देख रहे हैं आप गड्ढा दिखाई दे रहा है। नीचे स्केल के ठीक नीचे साइड में गड्ढा दिखाई दे रहा है। तो ये गड्ढा बहुत ही नुकसानदायक होता है, गड्ढा की वजह से प्रेशर कम हो जाता है। तो आइए समझते हैं कैसे इस गड्ढा की वजह से प्रेशर कम हो जाता है। तो दोस्तों ये जो इम्पेलर हमारा होता है यहाँ पे घूमता रहता है, इसके अंदर जब घूमेगा इस प्रकार से ऐसे घूमता है, ऐसे घूमता है। तो जब ऐसे घूमता है तो पानी को इधर से खींचता है ऐसे, और पानी को यहाँ से रन कराकर और ऊपर की तरफ यहाँ से ढकेल देता है। लेकिन वहाँ गड्ढा हो जाने की वजह से पानी को अपने साथ ही घुमा रहा है, ऊपर नहीं ढकेल रहा है। और ऊपर ढकेल भी रहा है तो बहुत कम ढकेल रहा है, आधे पानी को ऊपर ढकेल रहा है और आधे पानी को फिर से दोबारा अपने साथ घुमा ले रहा है। तो दोस्तों ये घिसने के कारण ही इसका प्रेशर कम हो गया है। दोस्तों इसके घिसने का कारण यह है कि ये पंप जहाँ भी लगा है पानी के साथ साथ बालू को भी खींच रहा है, यानी कि नीचे वाला जो जाली होता है कट गया होगा, पंप सेट का हैंड पाइप का जाली जहाँ पे लगा हुआ है, कट जाने की वजह से थोड़ा थोड़ा बालू का मात्रा भी खींच ले रहा है पानी के साथ, और वो बालू इसमें राउंड जब कर रहा है तो बालू की वजह से ये लोहा घिस गया है और इसके साथ साथ इसके दूसरा वाला भी प्लेट घिस गया है। तो दोस्तों आइए इसको ठीक करने का तरीका समझते हैं कि ये ठीक कैसे होगा। ये ठीक करने के लिए इस गड्ढे को भरना पड़ेगा, जो यहाँ पे गड्ढा दिखाई दे रहा है इसके लेवल से करना पड़ेगा। ये लेवल से ये भी होना चाहिए नीचे वाला भाग, और ये जो दिख रहा है आपका ये गड्ढा उबड़ खाबड़, ये एकदम फेस में होना चाहिए, फ्रेश होना चाहिए, एकदम चिकना होना चाहिए, एक समान होना चाहिए दोनों प्लेटों में। तो दोस्तों इस गैप को भरने के लिए हमें यहाँ पे पीतल का माल रखवाना पड़ेगा, गैस वेल्डिंग से पीतल का माल इस गड्ढे पे रखवाना पड़ेगा। और दोस्तों इस राउंड जो आप देख रहे हैं, इस दोनों राउंड को घिस जाने की वजह से इस दोनों प्लेट के बीच में इम्पेलर में काफ़ी जगह मिलता है और काफ़ी जगह मिलने की वजह से पानी को ऊपर नहीं ढकेल पाता है। तो आइए देखते हैं कि कैसे इसमें काफ़ी जगह है। तो दोस्तों इस इम्पेलर को हम यहाँ लगा देंगे जहाँ पे रहता है, और इसके ऊपर से इस सेट को हम सेट कर देंगे। तो दोस्तों ये इस प्रकार से रहेगा, देखिए इसको मैंने सेट कर दिया है। अब दोनों आपस में चिपक चुका है। तो दोनों आपस में चिपकने के बाद से जो हमारा इम्पेलर है ऊपर नीचा नहीं होना चाहिए दोस्तों, मतलब प्ले नहीं होना चाहिए। तो फिट करने के बाद से इसको कुछ इस प्रकार से चेक करेंगे। तो देखिए दोस्तों इसको ऊपर नीचे करने पर इसमें से साउंड आ रहा है, जबकि साउंड नहीं आना चाहिए। तो साउंड आने का मतलब ये हुआ कि हमारा जो ये इम्पेलर है इसके दोनों साइड कुछ ना कुछ जगह है, इसके दोनों साइड कुछ ना कुछ जगह मिल रहा है हमको, दोनों आपस में चिपक नहीं रहा है इस प्रकार से। और जब तक चिपकेगा नहीं ऐसे तब तक पानी को ऊपर नहीं चढ़ाएगा, तो पानी को प्रेशर बनाकर ऊपर तक नहीं ढकेल पाएगा। तो दोस्तों इस प्रॉब्लम को दूर करने के लिए हमें यहाँ पे गैस वेल्डिंग से पीतल रखवाना पड़ेगा। यहाँ पे पीतल रखवाएंगे और इस गड्ढे में भी पीतल रखवाएंगे जो यहाँ पे दिखाई दे रहा है, ये इस पर भी पीतल रखवाएंगे और सेम साइज इसको मेजरमेंट करके और बढ़िया तरीका से इसको टर्न कराएंगे। तो इसके लिए लेथ मशीन पर ले जाना पड़ेगा और गैस वेल्डिंग के पास भी ले जाना पड़ेगा पीतल का माल रखवाने के लिए, क्योंकि दोस्तों ये कास्ट आयरन होता है, इस पर लोहे का माल नहीं रखा जाता है, लोहे का वेल्डिंग नहीं होगा, पीतल वाला ही वेल्डिंग होगा और वो भी गैस वेल्डिंग होगा। इसको भी और इसको भी दोनों को अच्छे से टर्न कराकर और इस इम्पेलर के साइज का बनवाते हैं ताकि इस इम्पेलर और इस बॉडी के बीच में थोड़ा सा भी जगह न रहे, पानी को जिधर से खींचे उसी रफ्तार से ऊपर की तरफ भी ले जाए। तो आइए दोस्तों, इस प्रक्रिया को अच्छे से करने के बाद से आपसे मिलते हैं। तो दोस्तों मैंने यहाँ पे गैस वेल्डिंग से पीतल रखवा कर और इसको बहुत अच्छी तरह से टर्न करा लिया है, जिसको आप देख सकते हैं। पंप के इस भाग को भी मैंने बिल्कुल फेस में इसको टर्न करा लिया है, इस पर पीतल नहीं रखा गया है क्योंकि पीतल एक ही साइड रखा जाता है और एक साइड को ऐसे ही फेस कर दिया जाता है, उबड़ खाबड़ था, इसको फेस कर दिया गया है, तो बिल्कुल प्लेन हो चुका है। अब यहाँ पे इम्पेलर हमारा बिल्कुल ऐसे घूमेगा, बिल्कुल चिपक के। और इस भाग में आप ध्यान दीजिए, मेन काम इसी भाग में हुआ है, यहाँ से लेकर और यहाँ तक पूरी की पूरी पीतल यहाँ पे रखा गया है और इसको टर्न अच्छी तरह से किया गया है। अब यहाँ पे हमारा जो स्केल है, यहाँ पे स्केल सटाने पे अब हमको थोड़ा सा भी निचले हिस्सा में गैप नहीं दिखाई दे रहा है। देखिए यहाँ पे साफ दिखाई दे रहा है, और पहले गड्ढा टाइप का गैप दिखता था, तो यहाँ पे बिल्कुल अच्छी तरह हो गया है। तो अब दोस्तों यहाँ पे ये इम्पेलर को इसमें डालकर हम चेक कर लेते हैं। तो देखिए इस तरह से हमारा इम्पेलर इसमें फिट होता है और ये पंप सेट भी ऐसा ही फिट होता है। अब देखिए ये पंप सेट फिट हो गया। अब यहाँ पे ऊपर नीचे करने पे कोई साउंड नहीं है, पहले साउंड आता था क्योंकि दो एम एम का गैप था, अब यहाँ कोई साउंड नहीं है। अब बिना गैप का हमारा इम्पेलर बिल्कुल बीच में घूमेगा और बिना गैप का जब ये बीच में घूमेगा तो हमारे पानी को सीधे ऊपर की तरफ ढकेलेगा, यहाँ पे राउंड नहीं करेगा, तो इसका प्रेशर ऐसे ही बहुत ज़्यादा हो जाएगा और आपकी पानी की टंकी बहुत ही जल्दी भर जाएगी। तो दोस्तों आइए अब इसे बॉडी के साथ, यानी इस बॉडी के साथ इसको फिट करते हैं और वाटर सील वगैरह सारे चीज़ इसको लगाते हैं। दोस्तों वाटर सील चेंज करने का ये और ये सब इम्पेलर कैसे चेंज किया जाता है, ये सारे वीडियोज मैं पहले ही बना चुका हूँ, आप चाहें तो वीडियो लिस्ट में जाकर देख सकते हैं या ऊपर आई बटन दबाकर भी देख सकते हैं। तो दोस्तों इस पंप सेट को बॉडी के साथ फिट कर लिया गया है और ये बिल्कुल फ्री भी घूम रहा है। फ्री घूमना भी चाहिए दोस्तों, हो सकता है सेटिंग करते समय थोड़ा सा प्रॉब्लम खड़ा करें, जल्दी फ्री नहीं हो, लेकिन इसमें पैकिंग वगैरह चाहे जो भी कुछ लगाकर इसको अच्छी तरह से फ्री कर लेना बहुत ही ज़रूरी होता है। तो आइए दोस्तों इसको सप्लाई देकर टेस्ट कर लिया जाए। तो यहाँ पर मैं सप्लाई दे चुका हूँ और स्विच को ऑन कर रहा हूँ।
तो दोस्तों, ये बिल्कुल सही तरीके से काम कर रहा है। थोड़ी सी आवाज़ इसमें कुनकुनाहट की आ रही है, इसके पंप से आवाज़ आ रही है। जो पीतल का माल इस पर रखा गया है उसमें इसका इम्पेलर थोड़ा सा टकरा रहा है। ये पानी जब डाला जाएगा तो ये साउंड बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा और इसकी प्रेशर बढ़ जाएगी। तो दोस्तों, अगर आपका भी मोटर इस वजह से कम पानी दे रहा है, पानी की टंकी भरने में टाइम लग रहा है, तो इस तरीके से आप उस मोटर का repair बिल्कुल आसानी से कर सकते हैं, जो कि बिल्कुल परफेक्ट तरीका है। तो दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी, तो इसे दिल से लाइक कर दीजिए। अगर आप चैनल में नए हो तो इसे सब्सक्राइब करके साइड का बेल आइकन भी जरूर दबा दें ताकि मेरे वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। तो फिर मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।